Hello students, welcome to my channel Sharma's EduTech. Students, आज हम करेंगे NCERT class 4 English marigold की UNIT 4 का चैप्टर है हमारा ALICE IN WONDERLAND। तो आज हम जो इसकी exercise के माध्यम से इसके कुछ न्यू वर्ड्स मीनिंग सीखेंगे एंड लेसन को भी अंडरस्टैंड करेंगे। तो वीडियो और चैनल के साथ जो है अंत तक जुड़े रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए इस टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। इसका first question, tick right the correct option. Rabbit had, तो रैबिट की कैसी आइज़ थी? वाइट आइज़, बिग आइज़ या पिंक आइज़? तो जो रैबिट था उसकी जो आइज़ थी वो पिंक थी। ये क्या होता है कि एक दिन जो है वो एक एलिस होता है, ठीक है, एलिस पेड़ के नीचे जो है लेटे हुए अपने बहन को कहानी पढ़ते सुन रही थी। तो अचानक उसने एक, अ, सफ़ेद खरगोश को भाग कर जाते हुए देखा। तो उसकी आंखें जो थी कैसी थी? गुलाबी थी और उसने नीले रंग का कोट पहना हुआ था। उसने अपनी बास्केट से एक बड़ी सी घड़ी निकाली, तेजी से चलते हुए कहा, ओ प्रिय, मैं बहुत लेट हो गया हूँ, हो जाऊँगा, जो घड़ी को देख के बताया। तो उसने सोचा कि इस खरगोश के बारे में ये बात बहुत ही विचित्र है। वह बात कर सकता था, उसने लाल रंग की बास्केट पहनी हुई थी और उसके पास एक घड़ी भी थी। एलिस हैरान थी, एक बोलने वाला खरगोश, एक खरगोश को जो बास्केट पहनता है। एलिस के मन में तीव्र जिज्ञासा पैदा हुई कि उसने, अ, और उसने जो सफ़ेद खरगोश का पीछा किया। तो खरगोश दौड़ने लगा और एलिस खरगोश का पीछा करने लगी। खरगोश अचानक ही, अ, अ, खरगोश के एक बड़े से बिल में गायब हो गया, ठीक है, जो खरगोश का बिल था उसमें गायब हो जाता है और एलिस ने भी खरगोश के बिल में छलांग लगा दी। खरगोश बिल के नीचे नीचे ही जाता गया। तो एलिस जोर से बोली, मैं कहाँ हूँ, मैं कितने मील नीचे गिर गई हूँ, मैं अवश्य पृथ्वी के केंद्र के आसपास जो है वो पहुँच गई होंगी। हैरान थी एंड क्या मैं पृथ्वी के अंदर से सरक कर दूसरी ओर पहुंच जाऊंगी? एलिस एक झटके के साथ सूखी पत्तियों के ढेर पर जा गिरी। उसने तेजी से चारों ओर जो देखा और शीघ्र ही उसे सफ़ेद खरगोश फिर से दिखाई दिया। वह उस ये कहते हुए अदृश्य हो गया, ओ मेरे कान, अम, ओ मेरी मूछें, कितनी देर होती जा रही है। एलिस खड़ी हो गई और उसने लगभग 15 इंच ऊंचा एक छोटा सा दरवाज़ा देखा। वह इतना छोटा था कि वह उसमें से निकल नहीं सकती थी। उसने शीशे की मेज़ पर एक सुनहरी चाबी देखी तो उसने छोटी सुनहरी चाबी को ताले में लगाने की कोशिश की और खुशी हुई कि ये ताले में लग गई। एलिस ने दरवाज़ा खोला और उसे एक, अ, ऐसा सुंदर बाग दिखाई दिया जिसे पहले उसने कभी नहीं देखा था। उसकी तीव्र इच्छा थी कि वह उन चमकदार फूलों की क्यारियों, शीतल फुव्वारों के बीच रह जाए, परंतु उसका सा-, हाथ भी उस दरवाजे के पार ना जा सका। वह जोर से चिल्लाई, ओह काश मैं छोटी हो पाती। तो ये थी खरगोश और एलिस की कहानी। तो नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है, who was burning with curiosity. Suddenly होता है अचानक। यहाँ पे आप जब लेसन देखेंगे तो इसमें आया है वर्ड आपका सडनली। सडनली होता है अचानक। स्कैम्पर, तो स्कैम्पर क्या होता है? स्कैम्पर होता है तेजी से भाग कर जाना, स्कैम्पर, ठीक है, S C A M P E R, scamper, तेजी से भाग कर आना। Hurried away, H U R R I E D, hurried away, hurried away होता है तेजी से चला। क्यूरियोसिटी, ये वर्ड आया आपका, who was burning with curiosity. Curiosity होती है जिज्ञासा, जानने की इच्छा, उत्सुकता। Popped down, P O double P E D D O W N, popped down, गायब हो गया। लैंडेड, लैंडेड मतलब नीचे जमीन पर उतरी, जैसे आप बोलते हैं ना कि प्लेन ने लैंड किया, तो लैंडेड उतरी। डिसअपियर, डिसअपियर होता है गायब ठीक है, अदृश्य हो जाना। एंड इसके बाद आपका whiskers, W H I S K E R होती है मूंछें। डिलाइट, डिलाइट होती है खुशी, D E L I G H T, delight, delight होती है खुशी। लॉन्ग्ड, लॉन्ग्ड होता है कामना की। तो ये कुछ न्यू वर्ड्स जो हैं इस लेसन में आप सीखेंगे। तो आपका जो है कि who was burning with curiosity, तो इसका आंसर आएगा Alice. Next, who fell down and down and down, कौन नीचे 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 मतलब गिर रहा था, the rabbit. इसका नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, who said oh my ears and whiskers how late it is getting. तो किसने कहा था कि रैबिट ने कहा था कि मतलब मैं जो है कहाँ जा रहा हूँ, मैं बहुत लेट हो गया हूँ, है ना। तो the garden Alice saw was, तो गार्डन कैसा था जो एलाइस ने देखा, लवली, बहुत सुंदर था। नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है, answer the following question. While listening to the story what did Alice see. कहानी को जब आप जब सुना है तो एलाइस ने क्या देखा, white rabbit with pink eyes. एक जब जो एलाइस है वो कहानी सुन रही थी पेड़ के नीचे, तो उसने देखा एक सफ़ेद खरगोश गुलाबी आंखों के साथ। नेक्स्ट इसका क्वेश्चन है, where did the rabbit go. Rabbit कहाँ जा रहा था, the rabbit went down a rabbit hole and disappeared. Rabbit जो था वो खरगोश के बिल में नीचे जा रहा था और अदृश्य हो गया। इसके नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पे आप थ्री, ठीक है, question three, state T for true and F for false statement. Alice was lying on a bed. Alice जो वो बेड के <clears throat> नीचे सोई थी, ठीक है, बेड पर सोई थी नहीं, बेड के नीचे सोई थी, false. Alice saw a white rabbit, yes true. Rabbit wore a yellow waistcoat, rabbit ने येलो वेस्ट कोट पहना था, no false. Alice follow the white rabbit, Alice ने रैबिट को वाइट रैबिट को फॉलो की थी, उसके पीछे पीछे गई थी, yes true. Alice landed on a pile of dry leaves, yes true. तो ये थे आपके जो EXERCISE, ठीक है, इस लेसन की, ALICE IN WONDERLAND की। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट इस लेसन के एंड EXERCISE अच्छे से अंडरस्टैंड होगी। तो आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे आपसे। तो तब तक के लिए thank you, thanks for watching.